नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज मैं आपको एक ऐसी एतिहासिक फिलिम का टिकट दिखाने वाला हूँ जिस फिलिम का नाम सुनते ही आप जानना चाहेंगे कि ए फिलिम कब परदर्सित हुई थी इस फिलिम के कलाकार कौन कौन थे इस एतिहासिक फिलिम के निर्देशक कौन थे और इस फिल्म के संगितकार कौन थे तथा इस फिल्म के टिकट जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूँ इस टिकट पर उस समय क्या-क्या लिखा होता था मैं आपको सब कुछ भी स्तार से बताऊंगा बस आप मेरे वीडियो पर अंतक बने रहिए तो दोस्तो आईए सुरू करते हैं दोस्तो आज मैं जो टिकट आपको दिखाने वाला हूँ ए टिकट अपने जमाने के मसहूर फिल्म मुगले आजम का है ए फिल्म पाँच अगस 1960 को सिनेमा घरों में परदर्सित हुई थी इस फिल्म के मुख्य कलाकार थे प्रित्वी राज कपूर, दिलीब कुमार, मधुबाला, दुर्गा खोटे, निगार सुल्ताना, अजीत, मुराद, जिल्लो बाई, सुरिंदर, जानिवाकर, गोपी कृष्ण, बेबी तबस्सूम और जलालागा दोस्तो उस समय इस फिल्म के गाने भी बहुत मसुहूर हुए थे और इन गानों को अपने सुमधूर संगीश से सजाया था नौसाज जी ने और इस एतिहासी फिल्म को निर्देशित किये थे के आसिफ जी ने दोस्तो ये टिकट इसी फिल्म के सिनेमा घरों में परदर्शन के बाद के दूसरे हपते का है दोस्तो ये टिकट 17 अगस 1960 का है और ये मराठा मंदिर टाकिज के ड्रेस सरकल का टिकट है बुधवार के दिन का ये टिकट साम 4 बज कर 45 मिनट के सोका है और उस समय इस टिकट की कीमत 2 रुपे थी तो दोस्तो ये थी मुगले आजम फिल्म के टिकट की पुरानी यादे दोस्तो मुझे उमीद है कि ये वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा दोस्तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और जरूर करियेगा दोस्तो अब लेता हूँ आप लोगों से विदा जै हिंद जै भारत